दोस्तो अगर आपका भी अधार कार्ड हो गया है और आपके पास कुछ भी नहीं है ना ही आपका अधार कार्ड है ना ही आपके अधार का नंबर है आपके पास ना ही उससे जुड़ा हुआ मोबाइल नंबर है और ना ही जो सिलिप मिली थी आपको अधार कार्ड बनाते समय आपके पास कुछ भी नहीं है, तो कैसे आप सिर्फ अपने नाम की मदद से अपने अधार काड को डाउनलोड कर सकते हैं, आईए आज की इस वीडियो में मैं आप सभी को बताता हूं, दोस्तो आज की इस वीडियो में मैं आप सभी को दो तरीका बताने वाला हूं, अगर अधार से जुड़ा हुआ मोवाइल नंबर आपके पास है फिर कैसे आप अपने अधार काड को डाउनलोड कर सकते हो और अगर आपके अधार काड से कोई भी मोवाइल नंबर जुड़ा हुआ नहीं है फिर आप कैसे अपने अधार काड को डाउनलोड कर सकते हो सिर्फ अपन वीडिो को start करते हैं दोस्तों सिर्फ नाम से अधार का डाउन्लोड करने के लिए आपको सबसे पहले कोई भी ब्राउजर ओपेन कर लेना है जो भी ब्राउजर आपके फोन में हो या फिर लैप्टॉप में कोई भी ब्राउजर open कर लेना है मैं यहाँ पर Google Chrome का यूज कर रहा हूँ ठीक है इसके बद आपको क्या करना है यह जो सर्च का option दिख रहा है इसमें search आपको करना है उदय मैं आपको यहाँ पर लिख के दिखा देता हूँ उदय आप यहाँ पर देख सकते हो आपको उदय सर्च करना और और यहाँ पर फुल जाईगी अप दोस्तों आपको यहाँ पर क्या करना है लेंग्वेड़ सेलेक्ट कर लेना है जो भी लेंग्वेड़ आपको अच्छा लगे वह सेलेक्ट कर सकते हो मैं अभी यहाँ पर English कर रहा हूं ठीक है इंग्लिस स्लेक्ट करने के बद आपको यह से कट कर देना है और उसके बद आपको जो माई अधार का सबसे पहला option दिख रहा है यहां पे इस पे आपको क्लिक कर रहा है यह फिर आप जो करसर इस पर ले जाओगे तो अपने आपी ऐसा एक पेज सा open हो जा कि आपके अधार कार्ड में अगर मोबाइल नंबर जुड़ा हुआ है फिर आप अपने अधार कार्ड को निकालना चाहते हैं खोए हुए अधार कार्ड को तो कैसे निकाल सकते हैं और अगर आपके पास मोबाइल नंबर भी नहीं है तो आप कैसे निकाल सकते हैं तो आपको इस पर किलिक कर देना है और जैसे ही आप इस पर किलिक करोगे तो आप यहाप देख सकते हो Select 12 दिजित अधार नमबर 18 दिजित इनॉल्मेंट आइडी तो आपको अपना अधार नमबर निकालना है तो पहले सी अधार नमबर पर Select होके आएगा तो आपको इस पर Select रहने देना है उसके बाद ऊपर आपको नाम लिखना है और नाम लिखने के बाद उसके नीचे आपको लिखना है आपके अधार कार्ट से जुड़ा हुआ Mobile Number क्योंकि आप अभी अपने अधार वाले जुड़े हुए Mobile Number से निकालना चाहते हो तो आपको यहाँ पर अपना Mobile Number लिखना है अगर वो नमबर आपके पास नहीं है तो आगे मैं आपको बताऊंगा कि फिर आपको कैसे अपना अधार कार्ट नमबर निकालना है और अधार Send OTP का बटन दिख रहा है इस पे क्लिक कर देना है अब जैसी आप Send OTP वाले बटन पे क्लिक करोगे तो आपके Mobile Number पे 6 डिजिट का OTP आजाएगा अधार की तरफ से तो वो OTP आपको क्या करना है यहाँ पे लिख देना है तो जल्दी से मैं OTP भी लिख देता हूँ आपको मै Message में भी सो कर देंगा कि कैसा OTP आएगा आपके पास ठीक है तो यह देखे दोस्तों मैंने यहाँ पे OTP भी लिख दिया OTP लिखने के बाद आपको Simply क्या करना है संबीट वाले बटन पे क्लिक करना है और जैसी आप संबीट वाले बटन पे क्लिक करोगे तो आप यहाँ पे अधार नंबर हो कैसे लिखके आएगा ठीक है तो जब आपके मोबाइल नंबर पर तुरंद के तुरंद आपका अधार नंबर आ जाएगा कभी कभी दोस्तों पांच-दस मिर्ट टाइम भी लग जाता है तो आप वेट कर लेना ठीक है अगर ना आए तो दुबारा से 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 उन पर आइगा ठीक है इसके बाद जब आपका अधार नंबर आपके मोबाइल पर आजाएगा मैसेज में आ जाएगा तो उसके बाद दुबारा से आपको इसी वेबसाइट पहना है और इसी आप्छमपे जाना है और आपको एक उप्छम बैल जाता है डाउलेड अध़क का इस पे क्लिक करना है और यहां पर एक login का बटन मिलेगा login के बटन पर क्लिक करिए और जो message में आपका अधार नंबर आया है उसको यहां पर लिख दीजे ठीक है और यहां पर नीचे इसका capture लिख दीजे और send OTP पर क्लिक कर दीजे तो जल्दी से मैं यह कर देता हूं उसके बाद आगे का process आपको बताता हूं तो यह देखे दोस्तों मैंने यहां पर अपना अधार नंबर और capture लिख दिया है जो भी मेरे mobile पर आया था फिर आपको send OTP पर क्लिक कर देना है और जैसे ही आप send OTP पर क्लिक करोगे तो आपके mobile नंबर पर एक नया OTP आएगा 6 digit का वो OTP आपको यहां पर दुबारा से लिख देना है दोस्तों पहले जो आपका OTP आये था वो आये था आपका अधार काड नंबर निकालने के लिए और अब जो OTP आएगा वो आएगा आपके आधार काड को डाउनलोड करने के लिए तो जो भी OTP आपके mobile phone पर आता है जल्दी से आपको इसको यहां पर लिख देना है तो यह देखे दोस्तों मेरे mobile पर जो भी OTP आया मैंने यहां पर लिख दिया और लिखने के बद आपको क्या करना है लोग इन वाले बटन पर क्लि और इसके बाद अगर आप इसे डाउनलोड करना चाते हो तो आपको एक डाउनलोड का option मिल जाता है डाउनलोड अधार इस पर आपको click करना है और इस पर आप जैसे ही click करोगे तो नीचे की तरफ आप यहां पर देख सकतो आपकी डीटेल दिख जाएगी और यहां डाउन में आपके नाम के आगे का चारक्षर capital letter में और date of birth का last का जो year है वो जैसे कि माल लिजे मेरा नाम है अंसू तो मैं यहाँ पे अपने नाम का आगे का चारक्षर capital में लिखूंगा A.N.S.H. और जो भी मेरा date of birth है उसके last का year जैसे कि माल लिजे मेरा date of birth है 2002 ठीक है तो मैं यहाँ पे लिख दूँगा 2002 बीना space दिये ठीक है तो जैसी आप यहाँ पे लिख दोगे तो आपका आधार कार्ड लॉग इन हो जाएगा और फिर उसे आप डाउलोड करके अपने mobile phone में save कर सकते हो या फिर अगर आप उसे चाहो तो किसी भी cyber cafe से जाके print out भी निकलिवा सकते हो तो दोस्तो यह तो वो process हो गया अगर आपके पास आधार कार्ड से जुड़ा हुआ mobile number है फिर आप इस तरीके से निकाल सकते हैं लेकिन दोस्तो अगर आपके पास कुछ भी नहीं है आपके अधार कार्ड से जुड़ा हुआ mobile number भी अगर आपके पास नहीं है तो इस case में दोस्तो आपको क्या करना है 1947 पे call कर लेना है और 1947 पे call करके आपको 9 number दमाना है जिससे कि आपकी बात customer care से होने लगेगी और जब आपके बात अधार कार्ड के customer care से हो तो आप उनसे ये कहिए कि आपका अधार कार्ड हो गया है और आपके पास कुछ भी नहीं है ना ही आपके पास enrollment ID है ना ही enrollment परची है ना ही उससे जुड़ा हुआ mobile number है तो इस case में दोस्तो वो क्या करेंगी आपसे आपकी detail पूछेंगी जैसे कि आपका नाम आपका डेटा बर्स आपका एड्रेस आपके फादर का नाम और आपका पिन कोड और इन सब चीजों को लेके वो आपका enrollment ID आपको निकाल के दे देंगी और उस enrollment ID से आप बहुत ही असानी से अपना अधार कार नमबर निकाल सकते हो और फिर किसी भी Cyber keffay पे जाके आप अपने अधार नमबर से अपना अधार कार निकलवा सकते हो तो दोस्तो अगर आपके पास कुछ भी नहीं है तो आप इस तरीके के इस्तमाल कर सकते हैं और इसके बाद अगर आपको कुछ समझ नहीं आता या फिर आपके बाद कस्टमर केर से नहीं हो पाती है आपको कोई परेशानी आती है तो आप मेरे को कॉमेंट करके बता सकते हैं म मैं आपका अधारकार निकलवाने में आपकी मदद कर दूगा तो चलिए दोस्तो आज की इस वीडियो में बस इतना ही वीडियो के ऐसा लगा कॉमेंट करके जोरू बताएगा वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो के एक लाइक कर देजीगा और अगर आपको कुछ समझ में नाया हो तो कॉमेंट करके जोरू बताएगा और साथ में चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी प्रेस कर लेजेगा क्योंकि आगे भी मैं आपको ऐसे इंफर्मेटिव वीडियो देता होगा चले दोस्तों आज की इस वीडियो में बस इतना ही मिलते हैं